मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, associate professor, government college Sujangarh. आज हम पढ़ेंगे BA PART I की क्लास में कार्यपालिका के प्रकार और कार्य। हमने अपनी पिछली क्लास में कार्यपालिका के बारे में पढ़ा था। हमने देखा था कि आधुनिक युग में सरकार के तीन कार्यों को, जो कि कानून बनाना, कानून लागू करना और अगर कानूनों में कहीं व्याख्या की आवश्यकता है या कानूनों का उल्लंघन होता है तो उसके संबंध में कार्य करने के लिए न्यायपालिका। तो ये तीन अंग वर्तमान में हम लोग देखते हैं। अगर हम प्राचीन काल में जाएं तो सामान्य तौर पर एक ही राजा हुआ करता था या शासक हुआ करता था जो सभी कार्यों को संपन्न करता था। लेकिन धीरे-धीरे शक्ति पृथक्करण सिद्धांत, व्यक्ति के अधिकारों की अवधारणा, स्वतंत्रता, इन सब ने मिलकर सरकार के कार्यों को स्पष्ट तौर पर बांटा और उसके आधार पर कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका का गठन हुआ। कार्यपालिका में क्या एजेंसीज आती हैं ये हमने अपनी पिछली क्लास में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि कार्यपालिका में वे सभी अधिकारी और एजेंसी आती हैं जो राज्य के संकल्प को लागू करती हैं और इसी आधार पर हमने इसके बहुत सारे प्रकार भी देखे थे, जिसमें हमने देखा था कि राजनीतिक और स्थायी कार्यपालिका होती है, संवैधानिक एवं वास्तविक कार्यपालिका, एकल और बहुल कार्यपालिका, वंशानुगत और निर्वाचित कार्यपालिका। तो इस तरह से बहुत प्रकार की कार्यपालिकाएं हम लोगों ने देखी थी। आज हम देखेंगे कार्यपालिका के प्रकार, जिसमें हम देखेंगे विभिन्न प्रतिमान इनके क्या हैं। सबसे पहला प्रतिमान देखेंगे संसदीय शासन। संसदीय शासन का जन्म ब्रिटेन में हुआ 18वीं शताब्दी में, और उसके बाद में हम देखते हैं कि ब्रिटेन ने जहाँ जहाँ अपने अपना औपनिवेशिक शासन किया, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, बेल्जियम है, कनाडा है, फ्रांस है, पोलैंड है, भारत है, जापान है, तो जहाँ जहाँ उसका प्रभाव था, न्यूजीलैंड है, वहाँ वहाँ संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया। संसदीय व्यवस्था में मुख्य रूप से कार्यपालिका और व्यवस्थापिका सीधे तौर पर जुड़ी हुई होती है, क्योंकि कार्यपालिका के सदस्य व्यवस्थापिका में से लिए जाते हैं और व्यवस्थापिका का उस पर पूरा नियंत्रण होता है। अगर हम देखें कि कार्यपालिका वहाँ पर कैसे काम करती है, तो वहाँ दोहरी कार्यपालिका होती है, संवैधानिक और वास्तविक कार्यपालिका का भेद है इस प्रतिमान में। जो संवैधानिक प्रधान है वो औपचारिक है, उसके नाम से शासन होता है, लेकिन वास्तविक कार्यपालिका जो है वो मंत्री और प्रधानमंत्री होते हैं, संसद के प्रति उत्तरदायी है और संसद में से लिए जाते हैं।
इसमें प्रधानमंत्री का नेतृत्व होता है, क्योंकि प्रधानमंत्री प्रशासनिक सत्ता प्राप्त वास्तविक शासक है। उसे हम राज्य का वास्तविक कार्यकारी अध्यक्ष कह सकते हैं और मंत्रिमंडल का निर्माता भी वही है, उसको अगर ख़त्म करना है तो वही है, सदन का नेता वही है, मुख्य कार्यपालक वही है। तो प्रधानमंत्री एक महत्वपूर्ण शक्तिशाली व्यक्ति है और वास्तविक शासक है। जहाँ भी संसदीय मॉडल दिखाई देता है वहाँ सामूहिक उत्तरदायित्व भी हमें दिखाई देता है। सामूहिक उत्तरदायित्व कार्यपालिका का है जो संसद के प्रति होता है। मंत्रियों का सामूहिक उत्तरदायित्व है, वो तब तक ही अपने पद पर बने रह सकते हैं जब तक संसद में उन्हें विश्वास पद मत प्राप्त है और इसके साथ साथ प्रत्येक मंत्री का व्यक्तिगत उत्तरदायित्व भी होता है। इसके साथ साथ जो संसदीय प्रतिमान है उसमें संसद सत्ता का केंद्र होती है। क्यों? क्योंकि संसद से ही कार्यपालिका को अनिवार्य तौर पर लिया जाता है। तो संसदीय प्रणाली में संसद एक ऐसा चक्र बनाती है जिसके इर्द गिर्द पूरी राजनीतिक व्यवस्था चक्कर लगाती है। संसदीय व्यवस्था इंग्लैंड और भारत में मौजूद है। दूसरा मॉडल हम देखेंगे कैबिनेट शासन का, जिसे आधुनिक इंग्लिश मॉडल भी कहा जाता है। ये जो मॉडल है ये हालांकि संसदीय मॉडल ही है, लेकिन संसदीय मॉडल में परिवर्तन आ गया और वो परिवर्तन क्या हुआ कि मंत्रिमंडल महत्वपूर्ण ज़्यादा हो गया। संसद के स्थान पर मंत्रिमंडल के पास ज़्यादा शक्तियाँ आ गई। जैसा कि मुनरो का मानना था कि कैबिनेट संवैधानिक संरचना में एकमात्र अत्यधिक महत्वपूर्ण यंत्र बन गई है। या रेमजी म्यूर कहते हैं कि मंत्रिमंडल राज्य रूपी जहाज का संचालन यंत्र है या चक्र है। तो व्यवहार में तो संसद हमें जहाँ दिखाई देती थी महत्वपूर्ण स्थिति में, और वास्तव में कैबिनेट ज़्यादा शक्तिशाली हो जाती है। कैसे हो जाती है? क्योंकि राष्ट्रीय नीति का निर्धारण वही करती है। दलीय आधार पर अगर हम देखें तो एक ही दल से होते हैं और बहुमत प्राप्त दल से होने के कारण संसद उनके विरुद्ध नहीं जा पाती। जो बजट या विधेयक प्रस्ताव संसद में पेश किए जाते हैं वो सभी कैबिनेट के मार्गदर्शन में तैयार होते हैं। वित्तीय स्थिति और वित्त या बजट संबंधी समस्त कार्य कैबिनेट की नीति के अनुसार होते हैं। जितने भी उच्च पदों पर नियुक्तियां होती हैं वो सब संसद को उस पर व्यवहारिक अधिकार प्राप्त नहीं है, ना ही उसमें वो हस्तक्षेप करती है, बल्कि कैबिनेट के माध्यम से होता है। कैबिनेट ही ये निर्णय करता है कि संसद में कौन सी कार्रवाई होनी है, उसे कितना समय दिया जाना है, संसद का अधिवेशन कब होना है, कब उसे ख़त्म करना है, और जो राज्य के नाम मात्र के अध्यक्ष हैं या संवैधानिक अध्यक्ष हैं, उनका जो उद्घाटन भाषण होता है सत्र में, उसका जो भाषण है वो भी मंत्रिमंडल ही तैयार करवाता है। और मंत्रिमंडल की सिफारिश पर ही जो संवैधानिक अध्यक्ष है वो संसद के निचले सदन को भंग करने का निर्णय भी करता है। तो इस तरह से जो मंत्रिमंडल है वो संसदीय व्यवस्था में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है और ख़ास करके उस समय हो जाता है जब मंत्री किसी एक खास दल से होते हैं और उस दल का बहुत ज़्यादा वर्चस्व होता है। अगला मॉडल देखते हैं प्रधानमंत्री शासन, जिसे हम नवीनतम या emerging English and Indian model कह सकते हैं। ये मॉडल कैसे सामने आता है? ये मॉडल ऐसे सामने आता है कि जब दल का नेता करिश्मेटिक होता है, उसका करिश्माई व्यक्तित्व होता है, बहुत ज़्यादा बहुमत से जीतते हैं, तो उसी स्थिति में प्रधानमंत्री शासन में संसदीय शासन परिवर्तित हो जाता है। जैसा कि इंग्लैंड के बारे में कहा जाता है कि ये वेस्टमिनिस्टर प्रतिमान है। मंत्रिमंडल और संसद एक तरह से प्रधानमंत्री के हाथ में आ जाती है और इसे प्रधानमंत्री शासन इसलिए कहा जाता है। खास करके आम चुनाव के बाद में ये चीज़ें देखने में आती हैं कि चुनाव किसके नाम पर लड़ा जा रहा है, किसके व्यक्तित्व को महत्व दिया जा रहा है, और उसी व्यक्ति का जो दर्जा है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और हमने बहुत बार देखा है ऐसा इंग्लैंड में और भारत में भी ऐसा हुआ है कि प्रधानमंत्री ने मंत्रिमंडल के सदस्यों के असहमत होने पर या असंतुष्ट होने पर उन्हें मंत्रिमंडल से हटा दिया है। तो इसे मंत्रिमंडल मंत्रिमंडलीय मॉडल जिसे हम कहें, सॉरी, प्रधानमंत्री मॉडल कहा जाता है। चौथा मॉडल आता है अध्यक्षीय शासन, अमेरिकी प्रतिमान जिसको हम कह सकते हैं। अध्यक्षीय प्रतिमान जो है ये अमेरिका में खास करके है और इसके साथ साथ अमेरिकी गोलार्ध में आने वाले बहुत सारे देशों में, दक्षिण वियतनाम में, दक्षिण कोरिया में भी इसे देखा जा सकता है। इस मॉडल की सबसे बड़ी विशेषता है सरकार के तीनों अंगों में शक्ति पृथक्करण होता है, एक दूसरे से अलग रहते हैं और हर एक का अपना अधिकार क्षेत्र है। दूसरा आता है कि यहाँ मंत्रिमंडल की स्थिति जो है वो सेवक की तरह है, वो राष्ट्रपति के अधीन है, राष्ट्रपति ही उन्हें नियुक्त करते हैं। इसके साथ साथ राजनीतिक व्यवस्था में शक्ति का केंद्र उस तरह से नहीं होता जैसे संसदीय व्यवस्था में है, लेकिन राष्ट्रपति के पास सबसे ज़्यादा शक्तियाँ होती हैं।
कार्यपालिका व्यवस्थापिका से बिल्कुल अलग होती है, उसके प्रति उत्तरदायी भी नहीं होती, वो संविधान के प्रति केवल उत्तरदायी होती है और राष्ट्रपति भी व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता और ना ही उसे किसी तरह से बाध्य कर सकता है। वहाँ पर क्योंकि शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत अपनाया जाता है, जहाँ भी अध्यक्षीय मॉडल है, अगर हम अमेरिके के, अमेरिका के मॉडल को लेते हैं तो हम देखते हैं कि शक्तियों के पृथक्करण होने से तीनों जो अंग हैं सरकार के, उनमें गतिरोध आ सकता है। तो ऐसी स्थिति में नियंत्रण और संतुलन के सिद्धांत को अपनाया जाता है। तो यहाँ उसको अपनाया गया है और उसके आधार पर राष्ट्रपति शक्तिशाली हो जाता है क्योंकि उसके पास वीटो की पावर है। निश्चित अवधि के लिए बनता है, उसे हटाना बहुत आसान नहीं है। और इस स्थिति में राष्ट्रपति का जो रूप है वो अध्यक्ष के रूप में वास्तविक तौर पर उभर करके सामने आता है। अगला मॉडल लेते हैं फ्रेंच मॉडल, राष्ट्रपति का फ्रेंच मॉडल, जिसे अर्ध राष्ट्रपतीय और अर्ध संसदीय मॉडल भी कहा जाता है। उन्नीस सौ अट्ठावन के डिगाल संविधान में एक शक्तिशाली राष्ट्रपति की व्यवस्था की गई और उसे वास्तविक अधिकार वैसे ही दिए गए जैसे हम संसदीय व्यवस्था में प्रधानमंत्री के पास देखते हैं। पाँच वर्ष के लिए उसे चुना गया, महाभियोग से उसे हटाया जा सकता है और एक प्रधानमंत्री की व्यवस्था भी की गई। इसके अधीन एक मंत्रिमंडल है जो संसद के प्रति उत्तरदायी है। अब यहाँ कई बातें अलग हैं। राष्ट्रपति का निर्वाचन संसद नहीं करती जैसा कि संसदीय व्यवस्था में होता है, बल्कि निर्वाचक मंडल करता है। राष्ट्रपति को बहुत सारे व्यक्तिगत अधिकार दिए गए हैं जिनका प्रयोग वो स्वविवेक से कर सकता है और मंत्रियों के हस्ताक्षर की उस पर कोई आवश्यकता नहीं है। राष्ट्रपति ही प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल की नियुक्ति करता है, मंत्रियों को संसद की सदस्यता से वंचित कर सकता है, प्रधानमंत्री की सलाह से राष्ट्रीय सभा को भंग कर सकता है और राष्ट्रपति को बहुत सारे आपातकालीन या स्वविवेक के अधिकार भी प्राप्त है। तो ये जो मॉडल है ये संवैधानिक तंत्र का, तंत्र में राष्ट्रपति को बहुत निर्णायक भूमिका देता है और वो वास्तविक अध्यक्ष बन जाता है, शासन का प्रमुख है और प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का एजेंट बन जाता है। इसके बारे में ब्रोगन ने कहा, जो राष्ट्रपति है फ्रांस में, वो ना तो अमेरिकी ढंग का अध्यक्षात्मक संविधान है और ना ही अंग्रेजी ढंग का संसदात्मक संविधान है, बल्कि वहाँ पर जो राष्ट्र राष्ट्रपति की स्थिति है वो दोनों की मिलीजुली स्थिति है। अगला मॉडल देखते हैं बहुल कार्यपालिका का, जो स्विट्जरलैंड का प्रतिमान है, जिसे हम स्विस प्रतिमान या स्विस मॉडल कहते हैं। ये मॉडल थोड़ा सा अलग है। यहाँ बहुल कार्यपालिका है। कार्यपालिका की शक्ति किसी एक व्यक्ति में नहीं है, बल्कि एक सात सदस्यीय सभा में निहित है।
और सभी मिलकर के एक साथ संयुक्त बैठक करते हैं। इनका चुनाव संसदीय, संघीय संसद करती है अपने संयुक्त अधिवेशन में या बैठक जिसे हम कहें। संघीय सरकार का चुनाव चार साल के लिए होता है, उससे पूर्व हटाया नहीं जा सकता। और अगर चार साल में से, चार साल में इन सात सदस्यों में से किसी का स्थान खाली होता है तो जो संघीय संसद है वो अगले अधिवेशन में शेष अवधि के लिए नए व्यक्ति का चुनाव कर देती है। सातों सदस्यों की शक्तियाँ बराबर हैं। ये सातों सदस्य मिलकर अपने में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष को चुनते हैं। जो सबसे वरिष्ठ सदस्य है वो अध्यक्ष बन जाता है। प्रतिवर्ष इनका निर्वाचन स्वयं सरकार करती है। सामान्य तौर पर एक परंपरा है कि जो उपाध्यक्ष है उसको अगले वर्ष अध्यक्ष निर्वाचित कर दिया जाता है। जो अध्यक्ष है उसे ही स्विस राष्ट्रपति कहा जाता है। अलग से कोई पद इसमें नहीं है, कोई विशिष्ट महत्व उसके पद का भी नहीं है। सातों सदस्य बिल्कुल बराबर हैं, शक्ति में भी, वेतन में भी, सुविधाओं में भी, क्योंकि बारी बारी से सभी सरकार के सदस्य अध्यक्ष यानी राष्ट्रपति बनते हैं। इनका जो अधिकार है वो केवल संघीय सरकार की बैठकों की अध्यक्षता करना, संघ राज्य का प्रतिनिधित्व करना, देश विदेश में औपचारिक कार्यों का संपादन करना, सरकार के कार्यों का निरीक्षण और संचालन करना, और अगर कभी समान मत पड़ जाते हैं तो निर्णायक मत देना। जो स्विस संघीय सरकार का अध्यक्ष है उसे वीटो का अधिकार प्राप्त नहीं है किसी भी विधेयक पर। तो जो संघीय सरकार है, ना तो वो राष्ट्रपति है, ना प्रधानमंत्री है, ना मंत्रिमंडल है, ना उसका कोई किसी के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व है, न वो कार्य न वो विधानमंडल का विघटन कर सकती है और ना ही वो विधानमंडल जो वहाँ पर है वो कार्यपालिका को हटा सकती है। तो बहुत अलग तरह की व्यवस्था हमें इस मॉडल में दिखाई देती है। तो बहुल कार्यपालिका का मॉडल भी विश्व में मौजूद है और इसे हम स्विस मॉडल या स्विट्जरलैंड के मॉडल के रूप में देखते हैं। अब हम आते हैं स्विस मॉडल जो है, एक चीज़ और इसमें हम देख लेते हैं कि इसमें राष्ट्रपति को बिना महत्व का राष्ट्रपति कहा जाता है, जिसे कोई विशेषाधिकार प्राप्त नहीं है। अब हम आते हैं कार्यपालिका के कार्यों पर। कार्यपालिका मोटे तौर पर अगर हम देखें तो कानून को लागू करवाने वाली संस्था है, लेकिन इसका कार्यक्षेत्र बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और और मूल रूप से ये एक तरह से सरकार का पर्यायवाची बन गई है। गैटल पांच कार्य बताते हैं: कूटनीतिक कार्य, प्रशासनिक कार्य, सेना संबंधी कार्य, व्यवस्था संबंधी कार्य और अन्य न्याय संबंधी कार्य। तो मोटे तौर पर हम लोग क्या कार्य है उसको देखते हैं। सबसे पहला है प्रशासन का संचालन करना, देश में आंतरिक शांति व्यवस्था बनाए रखना, पुलिस की शक्ति रखना, रक्षा, सेना, बाह्य आक्रमणों से सुरक्षा और प्रशासकों की नियुक्ति करना, आंतरिक और बाह्य प्रयोजनों के लिए राष्ट्रीय नीति का निर्माण करना, तो ये प्रमुख प्रशासनिक कार्य है। अगले आते हैं कूटनीतिक कार्य। कूटनीतिक कार्य में विदेशों के साथ संबंध कैसे रखे जाएं, ये कार्यपालिका का उत्तरदायित्व है। दूतावास की स्थापना करना, राजदूत नियुक्त करना, अन्य देशों से जो राजदूत आए हैं उनका स्वागत करना, आर्थिक, राजनीतिक और सुरक्षात्मक संधियां करना, विदेशों से सभी प्रकार के समझौते करना कार्यपालिका का कार्य है। अगला कार्य है विधि निर्माण संबंधी कार्य। कानून निर्माण में वो भाग लेती है। ज़्यादातर देशों को अगर हम देखें तो कार्यपालिका संसद या व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाती है, स्थगित करती है, निम्न सदन को भंग करने का अधिकार रखती है, अध्यादेश लागू करवाती है जो कानून के अनुसार ही होते हैं। अगर हम संसदीय व्यवस्था की बात करें तो विधि निर्माण में व्यवस्थापिका का नेतृत्व करती है। संसद जो विधेयक पारित करते हैं वो राज्याध्यक्ष के वीटो के अधीन होते हैं। अध्यक्षीय शासन व्यवस्था जहाँ पर है वहाँ हालांकि सीमित रूप में विधि निर्माण को प्रभावित करती है, लेकिन जैसे अमेरिका का उदाहरण लें तो वहाँ जेबी वीटो है जिसके आधार पर वो किसी भी कानून को बनने से रोक सकती है। समय समय पर परिपत्र अधिसूचनाएं जारी करती है जिससे संसदीय विधान विधान संसदीय जो व्यवस्था है उसमें आवश्यक कार्य हो सके। अगला आता है न्यायिक कार्य। न्यायिक कार्य हालांकि इसके लिए एक अलग से अनुभाग है, अलग से विभाग है, न्यायपालिका जिसे हम कहते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी विश्व के लगभग सभी देशों में जो राष्ट्राध्यक्ष है, कार्यपालिका का अध्यक्ष है, उसके पास ये शक्ति है कि वो अपराधियों को क्षमा कर दे या उनकी सज़ा कम कर दे या सज़ा में परिवर्तन कर दे। इसे क्षमा का परमाधिकार कहा जाता है। आजकल प्रशासनिक न्याय की अवधारणा का विकास भी हुआ है। जो विभिन्न विभाग है उनके कर्मचारियों के बीच किसी भी प्रकार का झगड़ा अगर होता है तो ट्रिब्यूनल के माध्यम से उसको निपटाने का काम किया जाता है। तो काफ़ी हद तक प्रशासनिक न्यायालयों की स्थापना की गई है जिससे जो विभाग विशेष हैं उनके जो मामले हैं, झगड़े हैं, वो वहीं पर सुलझाए जा सके। पांचवा कार्य है वित्तीय कार्य। सामान्य तौर पर विश्व के सभी देशों में अगर मोटे तौर पर हम देखें तो शासन का वार्षिक आय व्यय निर्धारण करने का कार्य कार्यपालिका का है। राष्ट्रीय बजट पारित करवाना, आर्थिक व्यवस्था पर नियंत्रण रखना हालांकि विधायिका का कार्य है, लेकिन ये कार्यपालिका ही करती है।
कौन से कर लगाने हैं, कौन से कर हटाने हैं, किसमें वृद्धि करनी है, किसमें कमी करनी है, किस तरह से उन्हें वसूला जाना है, ये सब कार्यपालिका का कार्य है। वो ये देखती है कि बजट की व्यवस्थाओं को संसद द्वारा पास किया जा सके। अगर हम संसदीय व्यवस्था की बात करें तो ये कार्यपालिका का कार्य है कि वो बजट रखे, वित्त संबंधी मामलों को देखे और उसको पारित करवाए। इसके अलावा कुछ अन्य कार्य भी हैं जिसमें आते हैं राष्ट्रीय आयोजन करना, विदेशियों को नागरिकता प्रदान करना, विभिन्न उपाधियों का वितरण करना। तो इस तरह से ये कुछ अन्य कार्य है। चेस्टर बर्नार्ड ने अपनी पुस्तक जो है फंक्शंस ऑफ the executive में कार्यपालिका के तीन कार्य बताए हैं। संगठन में संप्रेषण प्रणाली को बनाए रखना, व्यक्तियों से आवश्यक सेवाएं प्राप्त करना और संगठन के उद्देश्य और लक्ष्यों का निर्धारण करना। तो कार्यपालिका ने बहुत तेजी से कार्यों का विस्तार किया है और इसे प्रतिनिधि लोकतंत्र के स्थान पर प्रशासकीय लोकतंत्र भी इसलिए कहा जाता है। अब आते हैं कार्यपालिका की शक्तियों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है। सीमित कार्यपालिका का जो सिद्धांत लॉक और रूसो ने दिया था, उसके स्थान पर अब कार्यपालिकाएं शक्ति का केंद्र बन गई है। तो उसके क्या कारण है? सबसे पहला कारण है केंद्रीयकरण। संघात्मक शासन हो या एकात्मक, केंद्रीयकरण की प्रवृत्ति बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत और अमेरिका में भी केंद्रीय सरकार की शक्तियां बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं और राज्यों की स्थिति एक अभिकर्ता, एक एजेंट की तरह होकर के रह गई है। इसके कारण कार्यपालिका की शक्तियों में वृद्धि हो रही है। दूसरा आता है समाजवाद। लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा में राज्य के पास बहुत ज़्यादा कार्य आए। इन समस्याओं के निर, निराकरण के लिए अगर हम देखें तो राज्य का हस्तक्षेप आवश्यक हो गया और इसलिए कार्यपालिका बहुत ज़्यादा कार्यों को करने लगी, जिसमें कृषि, उद्योग, व्यवसाय इस तरह के कार्य भी आ गए। अगला आता है अंतर्राष्ट्रीय और आंतरिक देश में जो संकट होते हैं, जिसे हम गृह संक गृह संकट कह सकते हैं। जैसे अलग अलग देशों में अलग अलग तरह की समस्याएं हैं, बेरोजगारी है, बीमारी है, काल है, सूखा है, बाढ़ है, तो इन सबसे निपटने के लिए या आंतरिक गृह युद्ध शुरू हो जाता है तो उसमें अंतर्राष्ट्रीय संकट उत्पन्न होता है, युद्ध का रूप सामने आता है। तो ये सब कार्यपालिका के हाथों में तेजी से इनके कारण शक्तियां बढ़ी हैं। और जैसा हम देखते हैं प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के समय भी चर्चिल है, हिटलर है, मुसोलिनी है, इनके पास में बेहद शक्तियाँ आ गई थी। आर्थिक संकट के समय फ्रैंकलिन रूजवेल्ट अमेरिका के संवैधानिक एक तरह से अधिनायक बन गए थे। तो संकट के समय जो कार्यपालिका है उसकी शक्तियाँ तेजी से बढ़ जाती हैं। अगला आता है नेतृत्व की आवश्यकता।
अगर कमज़ोर नेतृत्व है तो देश भी कमज़ोर हो जाएगा। और क्योंकि कार्यपालिका का नेतृत्व एक एक ज़्यादा शक्तिशाली व्यक्ति करता है तो इसलिए कार्यपालिका ज़्यादा सबल होती जा रही है। इसके साथ साथ संचार और आवागमन के साधनों का तेज़ी से विकास हुआ है, जिससे जो कार्यपालिका है वो तकनीकी यंत्रों की सहायता से कार्यों को तेज़ी से कर रही है। विशेषज्ञ लोग उसमें होते हैं तो वो तेज़ी से काम करते हैं। अगला आता है राजनीतिक दलों का विकास। राजनीतिक दलों का विकास होने से और कार्यपालिका में अपने दल के नेता को प्रमुख वक्ता के रूप में रखने से लोकमत तैयार रहता है। दलों में कठोर अनुशासन होता है, जो नेता के नेतृत्व में कार्य करते हैं और इस आधार पर भी कार्यपालिका की भूमिका बहुत तेज़ी से बढ़ी है। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात है और वो है व्यवस्थापिका की शक्तियों का ह्रास। व्यवस्थापिकाएँ जो समस्याओं की जटिलता है उसको बहुत ज़्यादा नहीं समझ पाते, न ही बहुत विशेषज्ञ लोग हैं। आर्थिक सामाजिक जो परिस्थितियाँ हैं उसके अनुसार खुद को नहीं बदल पाते, तो ऐसी स्थिति में कार्यपालिका के पास शक्ति एक तरह से पहुँच गई है। व्यवस्थापिका तेजी से निर्णय भी नहीं ले पाती है, तो इस कारण भी मंत्रिमंडल और कार्यपालिका की शक्तियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण कारण है जिससे कार्यपालिका की शक्तियाँ विश्व में तेज़ी से बढ़ी हैं। जैसा कि लिप्सन कहते हैं कि राज्य के कार्यों में प्रत्येक वृद्धि ने कार्यपालिका के कार्य और शक्ति में वृद्धि की है। तो इस तरह से कार्यपालिका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई है और विधायिका के क्षेत्र में भी अब काफ़ी तेज़ी से वो कार्य कर रही है। आज के लिए इतना ही।